9 बजे की 9 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को NDA की संसदिय दल का लगातार तीसरी बार नेता चुना गया पुरानी संसद में शुरू हुई मिटिंग में NDA के 13 दलों के नेता शामिल हुए संसदिय दल की बैठक के बाद नरेंद्र मोधी वरिष्ट नेता लालकृष्णा आडवानी और मुरली मनोहर जोशी से मिलने पहुँचे इसके बाद गठबंदर ने राष्ट पती को समर्थन सोपा लोकसबा चुनाओ के नतीजे के बाद कमलनाथ ने सोन्या गांधी से मुलाकात की बाहर निकलने के बाद कमलनाथ ने कहा हम चंदरबाबु नाइडू और नेतिश कुमार पर नजर बनाये हुए हैं इसमें इंद्रा गांधी का पुतला दिखाया गया जिसे गोलियों से चलनी किया गया MPPSC ने राज्य सिवा परिप्षा 2021 की फाइनल चैन सूची जारी कर दी है फाइनल नतीजों में टॉप 10 में से 7 लड़किया है मौसम विभाग में आज उत्तर प्रदेश, पूर्वी मध्य प्रदेश और जारखंड की अलग-अलग हिस्सों में हीट वेव चलने का अनुमान जताया है वही राजस्थान में धूल भरी आंधी चलने का अलट है रतलाम में जुआ खेलते हुए एसपी की टीम ने 25 लोगों को पकड़ा इनके पास से 13,89,100 रुपए जब्त किये गए रतलाम में मौसम ने करवट ली है चिलचिलाती गर्मी के बीच जमाजम बारिश से लोगों को गर्मी से रहत मिली है धार भोजशाला सर्वे का आज 77 वा दिन था सर्वे करने के लिए 12 अधिकारी और 36 मजदूर सुबा 8 बजे भोजशाला पहुंचे थे आज की खबरों में इतना ही देखते रहिए पढ़ते रहिए और सुनते रहिए नेशन मीरर